हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो दोस्तों, मेरा नाम है Prashant Jain, graduate from IIT Bombay, AIR 42 JEE 2008, BTech IIT Bombay, INCH gold medalist, NTSE qualified, national author with Pearson Education and mentor of 20,000 plus students last 5 years. So दोस्तों, हम लोग जो, अ, JEE Math Rankers channel है उसके थ्रू आप लोगों को देना चाह रहे हैं एक quality education. JEE Math Rankers में जो भी कोर्सेज चल रहे हैं दोस्तों, उन सभी के नोट्स और होमवर्क आप लोगों को मिलेंगे H T T P dot tiny U R L dot com slash JEE advance math. Simply browser पे जाइए, इस लिंक पे क्लिक कीजिए, आपको सारे लेक्चर नोट, सारा होमवर्क, सारा, अ, स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। अगर आप लोग मेरी updates को फॉलो करना चाहते हैं तो ये टेलीग्राम चैनल है मेरा T dot M E slash P J sir forty two, please इसको ज्वाइन कीजिए। इसको ज्वाइन करते ही आप लोगों को सारी इंफॉर्मेशन, जो सारे वीडियोस हैं, सारी updates हैं मेरे रिलेटेड, वो मिल जाएंगे आप लोगों को। सारे एग्जामिनेशन की गाइडलाइंस, updates, वो सब मिल जाएंगे। अगर आप गाइज अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन बहुत ही ऑसम, बहुत ही अमेजिंग होता है, ठीक है। इस सब्सक्रिप्शन के अंदर बेसिकली आप लोगों को क्या मिलता है? Live classes, weekly test, structured courses, unlimited access. ये प्लस की बात है। अगर आप लोग को एक हैंड होल्डिंग की रिक्वायरमेंट होती है तो इसी के अंदर आप एडिशनल, अ, पर्सनल गाइडेंस भी चाहते हैं, test analysis, expert guidance, study material, study planner, तो आप लोग जा सकते हैं आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के लिए। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन दोस्तों एक ऐसा सब्सक्रिप्शन है जो किसी भी ऑफलाइन कोचिंग को भी आराम से बीट कर सकता है, क्योंकि आपको यहां पे एक पर्सन मिलेगा जो आपसे बात करेगा, आपके पेरेंट्स से बात करेगा, आपकी परफॉर्मेंस के बारे में बात करेगा। So guys, you can opt for iconic subscription, you can very well depend on Unacademy for your IIT JEE preparation, ठीक है। And it is, uh, not over से, because बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये ऐसा किया है और उनको रिजल्ट्स भी मिले हैं। We have got as high as 100 percentile in JEE main. Bratin Mondal, इस बच्चे की 100 परसेंटाइल आई थी, आप लोगों को पता है, ठीक है। सो दोस्तों, अगर आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं एनएसई जैसे एनटीएससी प्री आरएमओ के लिए 6 मंथ का आप लोग एनएसई, जेईई नीट फाउंडेशन का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, तो वो 12,600 का होगा, 15,750, अ, 1 ईयर का सब्सक्रिप्शन होगा दोस्तों, और 2 ईयर का सब्सक्रिप्शन 18,900 का होगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप लोग गाइस आईआईटी जेईई का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, मुझसे पढ़ना चाहते हैं, 11th और 12th class के जो कोर्सेज हैं मेरे से पढ़ना चाहते हैं, ड्रॉपर भी हैं आप, तब भी आप इस कोर्स के लिए ऑप्ट कर सकते हैं। 1 ईयर का सब्सक्रिप्शन 34,650 का है, 2 ईयर का सब्सक्रिप्शन 50,400 है। हाईली बेनिफिशियल है दोस्तों जेई 23 के एस्पिरेंट्स के लिए 50,400 का सब्सक्रिप्शन और जेई 2022 के लिए 1 ईयर का सब्सक्रिप्शन। तो दोस्तों अपने आप को स्ट्रक्चर्ड पढ़ाई दीजिए, क्योंकि अनअकैडमी के अंदर आप लोगों को infinite test series, infinite study material, infinite faculty members, हर एक फैकल्टी मेंबर्स की आप क्लास अटेंड कर सकते हैं। किसी फैकल्टी के साथ आप लोग की ट्यूनिंग नहीं बैठी तो आप किसी और पे स्विच कर सकते हैं दोस्तों। जो फ्लेक्सिबिलिटी आप लोग को ऑफलाइन में नहीं मिलती है वो सारी फ्लेक्सिबिलिटी आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप लोग को मिलेगी अनअकैडमी के, अ, प्लस प्लेटफॉर्म पे। ये आइकॉनिक की प्राइसिंग है दोस्तों जो मैं आपको बता रहा था। अगर आप इस प्राइसिंग को भी देखें, 2 ईयर का 90,000, it is highly affordable as compare to the offline coachings.
ठीक है, 24 मंथ की अगर मैं बात करूं तो अगर आप इस नंबर को 24 से डिवाइड करेंगे तो 4000 से भी कम आएगा। 4000 से कम में आप लोग IIT JEE की बहुत शानदार पढ़ाई कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप कोटा भी आते हैं, किसी भी जगह जाते हैं, वहां पर रूम भी लेंगे ना, रूम के रेंट से भी कम में यह आपका काम हो जाएगा। सो दोस्तों, you you can opt for iconic subscription as well, right, and you can get into my mentorship program. PJ live code आप लोगों को सिंपली यूज करना है, मेरे साथ स्क्रीनशॉट शेयर कीजिए and then you will be in my mentorship program. Unacademy का आज का डाउट फीचर भी आप लोग यूज कर सकते हैं, जहां पे हजारों बच्चे अपने डाउट्स पूछ रहे हैं। सिंपली आप लोगों को क्या करना है, इमेज क्रॉप करनी है और फिर एक सब्जेक्ट टैग करना है, कौन सा सब्जेक्ट है, और एक बार में एक ही डाउट पूछे। तो ये डूज एंड डोंट्स है दोस्तों जो आप लोगों को ध्यान रखना है। सो दोस्तों जल्दी से इस ऐप फीचर को भी आप लोग यूज कर सकते हैं। और चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा लेक्चर। इंटर कन्वर्जन। सबसे पहले हम लोग डेफिनेशंस देख लेते हैं, ठीक है, और इंटर कन्वर्जन बिटवीन एंगल्स देख लेते हैं। तो बहुत सिंपल सा होता है यार, ठीक है, जो आ, हमारी डिग्री जो नोटेशन है और जो आ, हमारा रेडियन नोटेशन है, राइट। तो रेडियन किस तरह से डिफाइन होता है गाइस, बहुत सिंपल है। Radian, one radian, in fact pi radian is actually area of a circle with radius one. इस तरह से हम लोग डिफाइन कर सकते हैं रेडियन को, राइट। और इसका एक बहुत सिंपल एक्सप्लेनेशन है, कन्वर्जन का एक लॉजिक होना चाहिए, राइट। तो कन्वर्जन का लॉजिक मैं आपको बताता हूं, हो सकता है आपको नहीं पता हो, हो सकता है पहले से पता हो। सो गाइस, अगर हम लोग बिल्कुल ये देखिए, ये एक सेमी सर्कल है। अब ये एंगल कितना है गाइस, 180 डिग्री, और इस आर्क की लेंथ क्या है, इस आर्क की लेंथ अगर रेडियस वन है ना, तो इस आर्क की लेंथ आप लोग कह सकते हैं पाई, राइट। तो इंटर कन्वर्जन का बहुत सिंपल लॉजिक है कि अगर आप थीटा लोगे डिग्री में, ये थीटा लो, ये वन लो, ये वन लो, तो इस आर्क की जो लेंथ होगी ना, वो जो भी आएगी, ये मान लीजिए एक्स आई, तो ये वैल्यू इस थीटा जो डिग्री में है उसके करस्पॉन्डिंग रेडियन की वैल्यू को रिप्रेजेंट करेगी। मतलब कि ये 180 डिग्री अगर हमने लिया और रेडियस वन है, तो ये जो आर्क लेंथ आएगी ना, वो ही 180 डिग्री के करस्पॉन्डिंग रेडियन मेजर होगा। मतलब 180 डिग्री के करस्पॉन्डिंग पाई हो गया, तो 90 के करस्पॉन्डिंग पाई बाई टू हो गया। अब ये कुछ वैल्यूज हैं गाइस जो आप लोग को याद रखनी होती है। जीरो जीरो ही होता है, thirty pi by six, forty five pi by four. फिर इसमें कुछ मैं आपको ऐड कर देता हूं, पाई बाय ट्वेल्व और फाइव पाई बाय ट्वेल्व, ये भी बहुत फेमस है। Pi by eight, three pi by eight, ये भी पिछले कुछ सालों में काफी पूछी गई वैल्यू है, राइट गाइस। तो ये इस तरह से आप लोगों को पता चलता है, ठीक है। यस, इसके गाइस इसका जो स्टार्टिंग का जो लेक्चर है ना, ये आप लोग आ, मतलब ये जो प्रीमियम मेरे स्टूडेंट्स है प्रीमियम वाले, वो बच्चे भी इसको देख सकते हैं स्टार्टिंग का, आगे का आप लोग को समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता दूंगा कि भाई इस, इस पॉइंट के बाद प्रीमियम वाले बच्चे ना देखें, right guys. I I hope आप लोगों को ये चीज क्लियर है, प्लीज डन बोल दें आपको ये चीज क्लियर है तो आगे बढ़ता हूं फिर मैं। जिन बच्चों ने देख रखा है वो आगे बढ़ने के लिए बोल दें मुझे। बेटा यश पहले आईआईटी आईआईटी में जा तो सही, उसके बाद बात करेंगे। गुड आफ्टरनून बादल, ठीक है बादल ये वाला वीडियो भी अपने ट्रैकर में डालेंगे अपन प्रीमियम वाले में, है ना। चलिए हाँ डन, चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस। तो ये हो गया राइट। सो इसके बाद defining sine cos for zero to two pi, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर साइन एक्स का जो नोटेशन है, साइन एक्स का जो नोटेशन होता है, देखिए first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant, ठीक है। तो एक बेसिक चीज हम लोग को साइन के बारे में पता होनी चाहिए। भाई साइन जब जीरो से पाई बाई टू होता है तो जीरो से वन जाता है, फिर सेकंड क्वाड्रेंट में वन से जीरो जाता है, थर्ड क्वाड्रेंट में जीरो से माइनस वन जाता है और माइनस वन से जीरो जाता है। बेसिकली इसका जो ग्राफ होता है वो भी मैं अभी आप लोगों के लिए एक्सप्लेन करूंगा, आप लोगों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं इस ग्राफ को एक्सप्लेन करूंगा आप लोगों के लिए, ठीक है। अभी ग्राफ भी दिखाऊंगा आप लोगों को। तो ये साइन के लिए ऑब्जर्वेशन है, ठीक है। साइन के ऑब्जर्वेशन के बाद गाइज ये कॉस का ऑब्जर्वेशन है। कॉस का बिल्कुल देखो, कॉस क्या होता है, sine of pi by two minus x. तो साइन की जो ऑब्जर्वेशन है उसको एक एक क्वाड्रेंट से खिसका दो, एक एक क्वाड्रेंट से खिसका दो, मतलब साइन जो फर्स्ट क्वाड्रेंट में करेगा वो कॉस फोर्थ क्वाड्रेंट में कर देगा, जो साइन सेकंड क्वाड्रेंट में करेगा वो कॉस फर्स्ट क्वाड्रेंट में करेगा। तो इस तरह से बिल्कुल शिफ्ट हो जाता है, राइट। तो आप देखिए इसी वजह से फर्स्ट और फोर्थ क्वाड्रेंट में जो कॉस होता है वो पॉजिटिव होता है, सेकंड और थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस जो होता है वो नेगेटिव होता है, राइट। तो ये है गाइस एएसटीसी रूल, पता ही है आप लोगों को कि भाई कौन कौन पॉजिटिव होता है कौन कौन नेगेटिव होता है, ठीक है। और गाइस इसके अंदर एक चीज आप नोट कर लें, इसके लिए पता है, इसके लिए इसके अंदर आप एक चीज ऐड कर सकते हैं। कहां गया हमारा वो, एक मिनट, अब वो कहां ढूंढूं मैं जिससे मार्किंग होती है, वो कहां गया हमारा, ये रहा, ठीक है। ओहो ठीक है, ये रहा। सो गाइस बेसिकली देखिए इसका एक्सप्लेनेशन, ये यूनिट सर्कल है, ये यूनिट सर्कल है गाइस, इसका एक्सप्लेनेशन कि भाई एक थीटा एंगल पर हम लोग का ये जो क्वाड्रेंट है, ये रेडियस वन है, तो ये cos theta comma sine theta होता है, है ना, थीटा एंगल पे। अब देखो अगर ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट दोनों पॉजिटिव होंगे। सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होगा, एक्स कोऑर्डिनेट नेगेटिव होगा, इसलिए कॉस नेगेटिव हो जाता है। क्लियरली लिखा है sine and cosec are positive. यहां पे टेन एंड कॉट आर, क्योंकि साइन और कॉस दोनों नेगेटिव हो गए तो उनका जो रेशियो है वो पॉजिटिव हो जाएगा। और फोर्थ में कॉस और sec. Right guys, I hope आप लोगों को ये क्लियर है। यस युवराज, क्लियर है गाइस? यहां तक प्रीमियम के बच्चों ने भी पढ़ रखा है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं गाइस, ठीक है। फिर ग्राफ ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, तो अब देखिए डोमेन, रेंज और पीरियड, फंडामेंटल पीरियड, ये चार चीजें इंपॉर्टेंट है किसी भी ग्राफ के लिए। अगर डोमेन की बात करें, साइन कॉस के डोमेन की बात करेंगे, रेंज की बात करेंगे, पीरियड की बात करेंगे, फंडामेंटल पीरियड की बात करेंगे, राइट। तो ये देखिए आप लोग का ये कॉस एक्स का ग्राफ है, ठीक है। देखिए अब ये डिक्रीज कर रहा है, जैसा हम लोगों ने देखा, इसका नेचर भी हम लोग को पता होना चाहिए। पहले ये डिक्रीज कर रहा है, फिर लगातार डिक्रीज कर रहा है, फिर इंक्रीज कर रहा है, फिर इंक्रीज कर रहा है। क्यों डिक्रीज क्यों इंक्रीज करेगा ये हम लोग कैलकुलस में जानेंगे, but positive negative negative positive. अब इसका जो पीरियड है ना गाइस टू पाई है, ये जो पूरी साइकिल है वो एज इट इज रिपीट हो जाएगी आगे। ये पूरी जो साइकिल है वो एज इट इज रिपीट हो जाएगी। समझे क्या आप मेरी बात? समझे क्या आप मेरी बात? ये पूरी की पूरी cycle as it is repeat हो जाएगी कॉस के साथ, ठीक है। फिर साइन के बारे में चर्चा करते हैं। साइन में क्या होगा गाइस, जीरो से पाई, पाई से टू पाई, ये बहुत सिंपल है। और इसके अंदर क्या देखो, अगर आप इस ग्राफ को थोड़ा सा ये पाई बाई टू से इधर खिसका दोगे ना, आपको कॉस का विजुअलाइजेशन होगा, राइट। या फिर देखो मैं यहां पे खड़ा हो जाता हूं, ठीक है, और यहां पे अगर मैं ये वाला एरिया ब्लॉक कर दूं, ये वाला एरिया ब्लॉक कर दूं, अगर मैं एक्सिस यहां बना दूं ना, तो आपको इसके आगे देखो कॉस का ग्राफ दिखेगा। तो मैं वही चीज कह रहा था गाइस कि भाई पाई बाई टू से शिफ्टेड ग्राफ है। जो बच्चा इतना एनालिसिस करेगा ना वो बहुत इजीली Trigonometry को समझ पाता है, ठीक है। डोमेन मतलब होता है गाइस कि जो एक्स की वैल्यूज अलाउड है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो जो एक्स की वैल्यूज अलाउड होती है, जो वाई की वैल्यूज अलाउड होती है वो if x is, if angle is increased further from 2 pi, then we observe that its ratio, that is output, starts repeating, which implies y equal to sin x is periodic with fundamental period 2 pi. बहुत सिंपल सी चीज लिखी हुई है, राइट। तो ये हो गया। अब इसके आगे देखते हैं, फिर domain of y equal to sine x is x belongs to R, range of y equal to sine x is y belongs to minus one to one. तो ये प्रॉपर्टीज हो गई। It is periodic with two pi, variation of y minus one से वन, दोस्तों ये रेंज हो गई। तो डोमेन क्या हो गया इसका, रियल नंबर, मतलब हर रियल नंबर पे डिफाइंड है ये, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, राइट। और क्या हो गया आपका गाइस, साइन एक्स माइनस वन से वन होगा, इसकी मैक्सिमम वैल्यू वन होगी, मिनिमम वैल्यू माइनस वन होगी। सेम एनालिसिस कॉस का होता है, सेम एनालिसिस कॉस का होता है, ठीक है, सेम एग्जैक्टली सेम एनालिसिस है। क्यों? क्योंकि भाई साइन को पाई बाय टू से शिफ्ट करके तो कॉस आता है, एग्जैक्टली सेम एनालिसिस कॉस का है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया। बट टेन का और कॉस का बहुत ये अमेजिंग होता है, ठीक है। अब ये गाइस टेन का ग्राफ है, तो टेन के ग्राफ में पीरियड क्या होता है, पाई, केवल पाई होता है, ठीक है। तो अब देखो ये जीरो से इनफाइनाइट गया, फिर माइनस इनफाइनाइट से जीरो आया, जीरो से पाई बाई टू ये पॉजिटिव है, पाई बाई टू से पाई पे ये नेगेटिव है। टेन एक्स का पीरियड पाई होता है, टेन एक्स का पीरियड पाई होता है। ये इसका ग्राफ है, फिर ये आपका सेक एक्स का ग्राफ है, ठीक है। फिर ये वाला ग्राफ आपका कॉट एक्स का है, और ये वाला जो ग्राफ है ये आपका सेक एक्स का है, सी कॉसेक एक्स का है, ठीक है। तो आप लोग इस हिसाब से ग्राफ देख सकते हैं गाइस, बहुत इजी ग्राफ है। यस आदित्य, हमेशा इंक्रीजिंग होता है बेटा, वो हमेशा इंक्रीजिंग होता है, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज कॉसेक की देख लेते हैं। देखिए कॉसेक के अंदर देखो कॉसेक क्या होता है गाइस, वन अपॉन साइन। आप लोग को इसी हिसाब से सोचना पड़ेगा। जस्ट अ सेकेंड,
तो जे वाले में ये वाला वीडियो लगा दो क्या अनअकैडमी का?
हम्म सही सो देखो properties of y equal to cosec x, ठीक है। तो वन अपॉन साइन एक्स होता है गाइस, ये वन अपॉन साइन एक्स मतलब जहां जहां साइन एक्स जीरो होगा बर्बादी है, क्योंकि आप लोग को पता है डिनोमिनेटर में जीरो आना मतलब पाप। तो देखिए साइन एक्स जीरो कब कब होता है, zero pi two pi three pi. तो हम लोगों ने क्या कर दिया, कॉसेक के अंदर जो डोमेन है ना, रियल नंबर, सारे रियल नंबर पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, केवल एन पाई हटा दिया। एन पाई को हटाने का रीजन क्या है, क्योंकि उस जगह पे साइन एक्स जीरो हो जाता है। कॉसेक एक्स कैसे डिफाइंड है, वन अपॉन साइन एक्स। मैंने आप लोगों को बताया था कि भाई कॉसेक एक्स, सेक एक्स और कॉट एक्स ये डिराइव्ड ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस है। डिराइव्ड मतलब इनको इनके प्राइमरी फंक्शंस के रेसिप्रोकल के रूप में जाना जाता है, और इस वजह से guys r minus n pi इसका डोमेन हो गया। डोमेन मतलब एक्स की कौन कौन सी वैल्यू पॉसिबल है। और हम लोग ये याद रखें भाई कि जब पॉसिबिलिटी हम लोग देखते हैं ना, तो मैथमेटिकल पाप जिनको हम बोलते हैं, उन पापों को हमें हटाना होता है। Range of the range of the y equal to cosec x is minus infinity से माइनस वन, यूनियन वन से इंफिनिटी। अगेन पूरा इंट्यूटिव है गाइस, पूरा इंट्यूटिव है। कैसे भाई, साइन एक्स माइनस वन से वन है तो उसका रेसिप्रोकल यही तो होगा। सिंपल ऐसे सोचो, साइन एक्स से डिराइव्ड है, it is periodic function with period of two pi. भाई जैसे जैसे साइन एक्स अपनी वैल्यू रिपीट करेगा वैसे वैसे कॉसेक एक्स करेगा। और सेम आप लोग को ये चीज समझनी पड़ेगी, जो एनालिसिस अगर साइन और कॉस का सेम है तो कॉसेक और सेक का भी सेम होगा।
कॉसेक और सेक का भी सेम होगा। तो अब अब हम लोग देखते हैं टेन का। टेन क्या होता है? Sine upon cos. Domain of y, भाई again sine upon cos, cos मतलब नीचे से कॉस आ रहा है तो कॉस कब जीरो होता है? Odd multiple of pi by two पे, तो वहां पे हमें हटाना पड़ेगा। तो देखो odd multiple of pi by two हमने हटा दिया क्योंकि वहां पे कॉसेक जीरो आ रहा है, कॉसेक जीरो करना अगेन पाप है, राइट। तो range of y equal to tan x is y belongs to, ये रियल नंबर रेंज होती है। It is periodic function with fundamental period of pi. Fundamental period क्या होता है गाइस? फंडामेंटल पीरियड का मतलब होता है कि भाई इससे छोटा पीरियड हम नहीं ले सकते, इससे बड़ा ही होगा, मतलब पाई होगा तो टू पाई होगा, थ्री पाई होगा, फोर पाई होगा, फाइव पाई होगा, सिक्स पाई होगा, सेवन पाई होगा, एट पाई होगा, नाइन पाई होगा, सब होगा, बट पाई से छोटा नहीं ले सकते आप। समझे क्या मेरी बात? पाई से आप लोग छोटा नहीं ले सकते पीरियड, राइट। क्या बोल रहा है भाई गिरीश? हम्म, हाँ बेटा पूजा रावरिया, यही चीज हम लोग डिस्कस करेंगे बेटा, जो ग्राफिकल ट्रांसफॉर्मेशन, संडे को एक बहुत बड़ा लेक्चर लेके आ रहा हूं मैं तुम्हारे लिए दो तीन घंटे का, उस लेक्चर में बेटा हम लोग यही डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे हम लोग इसको एनालाइज करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नमस्कार आदर्श, ठीक है। फिर सेक एक्स का मैंने बताया था आपको, जैसा कॉसेक का होता है वैसा ही सेक का होगा, राइट। तो वन अपॉन कॉस हो गया इसमें, ठीक है। फिर similarly properties of cot x के अंदर माइनस एन पाई हो गया, जैसा टेन का होगा वैसा ही होगा। एन पाई क्यों हट रहा है भाई? क्योंकि साइन एक्स आता है नीचे, इसलिए, ठीक है, ठीक है। अब देखिए बेसिक आइडेंटिटीज हम लोग डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे गाइस, देखो ये तो बचपन में आ जाती है, ये तो बचपन में आ जाता है, आपको पता है कि sine square theta plus cos square theta equal one होता है, ये सब तो बचपन की आइडेंटिटीज है, ठीक है। जेई के अंदर जो सबसे पहली आइडेंटिटीज हम लोग पढ़ते हैं वो होता है सम एंड डिफरेंस। तो सम का हम लोगों ने देखा sine A plus B, sine A cos B plus cos A sine B, sine A minus B, sine A cos B minus cos A sine B. यहां से यहां कैसे पहुंचते हैं? बी को माइनस बी से रिप्लेस कर दो। बी को अगर आप माइनस बी से रिप्लेस करोगे तो आप लोग को ये चीज मैंने बता रखी है, sine of minus B is equal to minus sine B, cos of minus B is equal to cos of B, है ना, उसमें कोई साइन चेंज नहीं होता। <clears throat> तो आपने ये कर दिया। कॉस ए प्लस बी आपने बनाया cos A cos B minus sine A sine B. Cos A minus B में क्या होता है, बी को माइनस बी से रिप्लेस किया, प्लस आ गया, ठीक है। अब देखो यहां पे प्लस माइनस का जो झोल है ना, वो याद रखने के लिए आप कैसे सोच सकते हो भाई, कॉस छोटी वैल्यूज के लिए ज्यादा बड़ा होता है, ठीक है, थर्टी डिग्री पे ज्यादा बड़ा होता है कॉस, तो नेगेटिव पे पॉजिटिव आएगा ताकि बड़ी वैल्यू आ सके, ऐसे सोच सकते हो, आप लोगों के ऊपर है। मैं इस तरह से रिलेशन बना के याद रखता था। टेन ए प्लस बी दोनों को डिवाइड कर दो साइन और कॉस को, tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, और ये चीज है, है ना, ताकि डिनोमिनेटर में जीरो ना आए, <clears throat> डिनोमिनेटर में जीरो ना आए। टेन ए माइनस बी भी दोस्तों ये होगा। क्लियर है? अगर आप लोग को क्लियर है तो आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये आइडेंटिटीज हो गई। फिर double angle, triple angle. Double angle के अंदर दोस्तों ये सारे फॉर्मूले देखो, खासकर ये जो टेन वाले फॉर्मूले होते हैं ना, ये याद रखने होते हैं गाइस, ठीक है। और जो साइन और कॉस के भी जो टेन वाले फॉर्मूले होते हैं ना, वो भी याद रखने हैं, ठीक है। साइन और कॉस के जो टेन वाले फॉर्मूले, ठीक है। जैसे साइन टू ए गाइस क्या होता है, two tan A upon one plus tan square A, और कॉस टू ए क्या होता है, one minus tan square A upon one plus tan square A, right. ये कॉस टू ए होता है। उसके बाद यहां से गाइस एक और एनालिसिस जो आता है वो आप लोग समझे कि भाई हम लोग कॉस मॉड कॉस ए को क्या लिख सकते हैं, square root of one plus cos two A by two. मतलब अगर आपको डबल एंगल को हाफ एंगल में कन्वर्ट करना है तो इस तरह से कर सकते हो, सिंगल एंगल को डबल एंगल में कन्वर्ट करना है तो इस तरह से कर सकते हो। ये एक बहुत अमेजिंग तरीका है, ठीक है। फिर इससे साइन आ जाएगा और इन दोनों को डिवाइड करोगे तो टेन ए आ जाएगा। तो हम लोग लिख सकते हैं guys mod tan A is equal to square root of one minus cos two A upon one plus cos two A, right guys. इस तरह से आप मॉड टेन ए को डिफाइन कर सकते हैं। प्रूफ बेटा मैंने करवा रखे हैं, ये मेमोरी मैप है बेटा। मेमोरी मैप उन बच्चों के लिए होता है जिन लोगों ने पूरी Trigonometry पढ़ रखी है और बाद में रिवाइज करना चाहते हैं। Proof of cos A plus B हजार तरीके से मैंने बता रखा है, ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं। सर लेकिन टेन टेन वाह, हाँ होती है ना, ठीक है, डन। हाँ प्राइड के लिए नहीं बेटा, अभी आप छोड़ सकते हो यहां से गाइस, आप इस वीडियो को छोड़ सकते हो, ये लास्ट है, ठीक है, यहां से आप इस वीडियो को छोड़ सकते हो। I hope आप लोगों को क्लियर हो गए, ठीक है। ये मेमोरी मैप है गाइस। फिर <clears throat> ये देख लो टेन का आ गया फॉर्मूला, ये देखो टेन वाला फॉर्मूला आ गया, ठीक है। फिर ट्रिपल एंगल्स हो गए, ट्रिपल एंगल्स आप लोग को याद रखने होते हैं। कॉस थ्री है, साइन थ्री है, प्रूव करने का तरीका क्या है, cos of A plus two A, ऐसे कर सकते हो, या फिर कोई बहुत बड़ा आदमी है तो वो एक स्पेशल थियोरी को यूज करके कर सकता है, वो स्पेशल थ्योरी क्या है बताऊंगा अभी, ठीक है। फिर प्रोडक्ट एंड सम फॉर्मूला, ये साइन सी माइनस डी, ये अपने आप में बहुत बड़े फॉर्मूले होते हैं गाइस, ये अपने आप में बहुत अमेजिंग फॉर्मूले होते हैं। देखो two sine A cos B is equal to sine A plus B plus sine A minus B, two cos A sine B, ठीक है, ये आ गया देखो two sine A cos B is equal to sine A plus B plus sine A minus B, ठीक है। तो ये मैनिपुलेशन बहुत जगह पे ये चीज होती है, उसको इस तरह से रिवर्स इंजीनियरिंग करके लिखना होता है, रिवर्स इंजीनियरिंग करके लिखना होता है इसको, ठीक है।
वाह, राइट, यस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर ये आपका देखिए, इसको डिराइव कैसे करते हैं, ए प्लस बी को सी रख के, ए माइनस बी को सी रख के। तो ये सारे जो फॉर्मूले जो ऊपर अपन ने लिखे वो किस तरह से बन जाते हैं, एक मिनट रुक जाइए, वो किस तरह से बन जाता है, ये देखिए इस तरह से बन जाता है। Sine C minus sine D is equal to two sine C minus D by two cos C plus D by two, ठीक है। और ये सी प्लस डी इस तरह के फॉर्मूले हो जाते हैं। ये फॉर्मूले बहुत ही अमेजिंग है और बहुत सारे क्वेश्चंस भी लगते हैं गाइस। इसमें एक चीज ध्यान रखने की बात है बस, देखिए माइनस ऑफ टू, ये है ना cos C minus cos D का फॉर्मूला गलती से यूज करते हैं बच्चे, गलत यूज करते हैं। यहां पे देखो D minus C by two आ रहा है, ठीक है। ये पॉइंट नोटेबल है, इस पॉइंट को जरूर आप नोट करें गाइस। यहां पे मैक्सिमम बच्चे गलती करते हैं। बेटा रमेश चंद्र चोपड़ा मैथ्स से वहां पे फिजिक्स में गया है, ठीक है। तो ये हो गया गाइस। अब देखो, ये देखो Euler formula, Euler formula guys पता है आपको, ई की पावर आयोटा थीटा। इससे क्या है, मैं बहुत सारी चीजें यूज करता हूं, बहुत सारी चीजें प्रूव करता हूं। जैसे मैं आप लोगों को एक सिंपल प्रूफ बताता हूं। देखो अगर हमें ये पता है ना, तो हम बहुत इजीली डबल एंगल्स को कन्वर्ट कर सकते हैं, डबल एंगल्स को हम डिराइव कर सकते हैं। कैसे, देखना, जैसे मान लो ई की पावर आयोटा थीटा ये है। अब आप देखो स्क्वायर करो दोनों साइड्स, है ना, बहुत सारे बच्चे ने शायद पहली बार देखा होगा। ई की power iota two theta is equal to cos square theta minus sine square theta plus two iota sine theta cos theta. अब ई की power iota two theta Euler फॉर्मूले से कितना हो जाएगा, cos two theta plus iota sine two theta. फिर देखो रियल नंबर को रियल नंबर से इक्वेट करो, डायरेक्टली आ गया, डायरेक्टली आ गया गाइस। और इमेजिनरी नंबर को इमेजिनरी नंबर से इक्वेट करो। समझ रहे हो, समझ रहे हो क्या मेरे बच्चों? तो ये बहुत अमेजिंग होता है, इसको यूज करना बहुत अमेजिंग होता है गाइस। आ गया ना, ठीक है। ये ये देखो, अरे यार ये बच्चा बहुत क्यूट है यार। दोस्तों मैं आप लोगों के सामने एक बहुत भयंकर खुलासा करने वाला हूं, सनसनीखेज खुलासा है दोस्तों। हो सकता है आपने ये चीज पहले कभी नहीं देखी हो, आज इस वीडियो में आप लोग को पहली बार पता चलेगा ये चीज, हो सकता है। तो दिल थाम के बैठिए, अपनी कुर्सी को पकड़ लीजिए, क्योंकि जो आप सुनने वाले हैं उससे हो सकता है कि आपकी कुर्सी खिसक जाए, आपके नीचे की जमीन खिसक जाए। गाइस ये चीज आप लोग ध्यान रखिए। अभी तुरंत विकिपीडिया खोलिए, न्यूटन उसके अंदर लिखिए, न्यूटन में उसके डिस्क्रिप्शन में फिजिसिस्ट से पहले मैथमेटिशियन आएगा, तो वो पहले मैथमेटिशियन थे, उनको उधार लिया गया है फिजिक्स के अंदर। और जब फिजिक्स वालों ने उधार एक पूरे के पूरे आदमी को जब फिजिक्स उधार ले सकता है तो इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन क्या चीज है दोस्तों। ये सनसनीखेज खुलासा आप लोगों को हुआ है, तो प्लीज जाके इसको देखिए। महेश काले ने, महेश काले ने ये उजागर करवाया हमसे, ठीक है। सो, तो ये है दोस्तों ना, तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया। देखिए ऑयलर फॉर्मूला जो है ना दोस्तों, ये बहुत अमेजिंगली Trigonometry को रिलेट करता है। अगर आप इसका क्यूब कर दोगे ना तो पता है कॉस थ्री थीटा और साइन थ्री थीटा का बहुत अमेजिंग प्रूफ आ जाएगा आपके पास, राइट। चलिए, सो I hope आप लोगों को क्लियर है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस। फिर हमारे पास कोसाइन एंड साइन सीरीज आती है जो ऑयलर फॉर्मूले से मैं डिराइव करता हूं, ठीक है। तो क्या है गाइस सीरीज, तो देखिए cos A cos two A cos four A, ऊपर नीचे साइन ए से मल्टीप्लाई करते हैं, फिर ये कन्वर्ट होती जाती है, फाइनली ये इस तरह से कन्वर्ट हो जाती है, फाइनली इस तरह से बन जाती है, राइट। तो ये है। फिर ये देखिए पूरा उसका प्रूफ लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं, इस प्रूफ को अप्रिशिएट कर सकते हैं, ठीक है। ये कन्वर्ट होता जाएगा, कन्वर्ट होता जाएगा, होता जाएगा, पूरा प्रूफ लिखा हुआ है। बेटा आ रहा है देखो चार बजे, चार बजे गाइस आईओक्यूएम की रिवाइज स्ट्रेटेजी में आ जाना। आईओक्यूएम की रिवाइज स्ट्रेटेजी का वीडियो मैं लेके आ रहा हूं दोस्तों। आप लोगों को पता है सबसे अमेजिंग बेस्ट वीडियोस मेरे ही होते हैं उस चीज के अंदर एटलीस्ट, तो प्लीज वो वीडियो जरूर देखना आना, ठीक है। <clears throat> Sine series, sine alpha, sine alpha plus beta, sine alpha plus two beta, right, ये सब चीज हो गई guys. Sine n beta by two, sine beta by two, sine alpha plus n minus one beta by two, ये सारी चीजें गाइस, ठीक है। तो ये आ, साइन का फॉर्मूला है। फिर इसको याद रखने का तरीका क्या है, देखो देखो ये पहला एंगल अल्फा, ये लास्ट एंगल, इन दोनों एंगल का एवरेज है ये। देखो आप, alpha plus alpha by two, two alpha by two मतलब अल्फा, फिर एन माइनस वन, ये कॉमन डिफरेंस है, बीटा कॉमन डिफरेंस है गाइस, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग लिखते हैं common n into common difference by two, ऐसा आ जाएगा, राइट। चलिए रेंज ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक, अब ये रेंज ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक का है, देखो a cos theta plus minus b sine theta, where theta is a variable, let y equal to a cos theta plus minus b sine theta, further let a equal to r cos alpha and b is equal to r sin alpha, then r is equal to under root of a square plus b square, ठीक है। अब ये पूरा प्रूफ है गाइस। कुल मिला के बात यह है कि इसकी जो रेंज होती है वो होती है minus under root of a square plus b square से plus under root of a square plus b square, right. बहुत डिफिकल्ट तरीके से लिखा हुआ है यहाँ पे, बट हमें बस ये चीज ध्यान रखनी है।
राइट। तो आप लोग देख लीजिए, ठीक है। तो y की रेंज कितनी आ गई, minus under root of A square plus B square से ये आ गया, ठीक है। Above res-, above result can also be verified, अलग अलग तरीके से ये पोलर कोऑर्डिनेट्स लेके यूज किया है यहाँ पे, ठीक है। कंडीशनल आइडेंटिटीज, अब देखो ये दोस्तों इतनी रेलेवेंट नहीं है, जब जेई का पेपर सब्जेक्टिव हुआ करता था तब ये यूज आती थी, और ये तब यूज आएंगी जब हम एसओटी पढ़ेंगे, सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल्स हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। Thank you Rajaram, right. अब देखो ये क्या करेगा, A plus B plus equal to pi, मतलब ट्रायंगल इनइक्वालिटी हो गई, A B C are triangles of are angles of triangle, then show that sine two A plus sine two B plus sine two C, four sine A sine B sine C, cos two A plus cos two B plus cos two C is equal to minus one minus four. ये सब चीजें साइन सी साइन डी फॉर्मूले से यूज होती है, राइट। तो देखिए एल एच एस को इस तरह से यूज कर लिया, पूरा एक्सप्रेशन आप लोग देख सकते हैं, पूरा प्रूफ यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। इसका P D, P D F क्या है, इसका लिंक शेयर कर देंगे हम लोग गाइस, है ना। कॉन्सेप्ट मैप का जो पूरा लिंक है वो हम लोग शेयर कर देंगे आपके साथ, कॉन्सेप्ट मैप का जो पूरा लिंक है वो शेयर कर देंगे, right. So guys I hope आप लोगों को बिल्कुल पूरी कहानी क्लियर है, ठीक है। तो ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज एंड आइडेंटिटीज, केवल रेशियोज एंड आइडेंटिटीज का लिया है, इक्वेशंस और इनइक्वेशंस का जो वीडियो है वो अलग से हम लोग बनाएंगे। ये बिल्कुल कंपाउंड एंगल्स जिसको बोलते हैं उसका वीडियो था। वापस से बोल रहा हूं गाइस, कॉन्सेप्ट जो होते हैं ना, देखो आपके दिमाग में बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे, मगर इनका मैप क्लियर है ना, तो मैप ये है, ओवरऑल व्यू ये है, ठीक है। मतलब ये नहीं है why Unacademy M B use PJ code PJ live, ये नहीं। ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज एंड आइडेंटिटीज, ठीक है। सबसे पहले हमारा आएगा बेसिक आइडेंटिटी, मतलब ये, अ, बेसिक डेफिनेशंस, ठीक है। एक मिनट यार, हम्म, तो सबसे पहले हमारे पास आ जाएगा, ठीक है, अ, ये वाला inter conversion of angles defining, ये सारी चीजें बिल्कुल सिंपल वाली जो सबसे पहले स्टार्ट होता है, ठीक है। फिर आएगा graph of trigonometric functions, simple product and sum formula, special theory, conditional identities, range of trigonometric equations, basic identities and multiple angles, cosine and sine series. तो ये छह सात कॉन्सेप्ट्स तो आप लोग के दिमाग में ये मेमोरी मैप बनना चाहिए गाइस, राइट। सो मेरे हिसाब से ये जो सारे मैप्स है ना, आप लोग को मैं एक्सेस भी दूंगा, टेंशन मतलब आप लोग को सब चीजें आप लोग को प्रोवाइड की जाएंगी। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक अवेलेबल है Session Notes वाला, वहीं पे ही आप लोग को सारी चीजें प्रोवाइड करूंगा मैं, right. So guys keep liking, keep sharing, keep subscribing and keep coming on plus platform using my code PJ live. ये पहली बात। दूसरी बात ये कि चार बजे मैं वापस से आ रहा हूं आई ओ क्यू एम की स्ट्रैटेजी लेकर, राइट। तो जल्दी से आप लोग फॉलो कीजिए मेरे वीडियोस को। Thank you.
सो, दोस्तों आई होप आप लोगों को जो लेक्चर है वो बहुत ही बढ़िया लगा। सो प्लीज अब जो भी updates हैं आप लोगों को, एक तो ट्रैकर में होगा ही सही, आप लोगों को पता ही है JEE advance, JEE ADV math करके आप लोगों को ट्रैकर पे जाना है। उसके अलावा आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं, जैसा मैंने आप लोगों को बताया अनअकैडमी की तरफ से ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है। कोई भी एनटीएससी, एनएससीजीएस, प्री आरएमओ, किसी भी एग्जामिनेशन से रिलेटेड अपडेट हो, जेई एडवांस की, जेईई मेन की रिसेंट अपडेट हो, मेरी स्ट्रेटेजी रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन है, वो सबकी सब चीजें आप लोगों को दोस्तों यहां पे मिलेंगी। So all you need to do is to just join this Telegram channel. ये मेरा अनअकैडमी पे यूजर नेम है, आप अनअकैडमी पे मुझे फॉलो कर सकते हैं at the rate Prashant forty two Jain. और जो एक टॉप रैंकर के लिए स्ट्रेटेजी होती है, टॉप रैंक के लिए प्रयास तो किया ही जा सकता है, वो अगर आप लोग मुझे फॉलो करेंगे तो काफी हद तक आप लोग को इसके लिए इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी। So guys I hope you like it. So keep subscribing to Unacademy using code PJ live और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, बेल आइकन को हिट करना ताकि आप लोग को सारी इंफॉर्मेशन टाइमली मिलती रहे और अपने दोस्तों को भी दोस्तों इसके बारे में सजेस्ट करो। Thank you.